Hello friends, welcome to Manju knitting channel. Friends, आज मैं आपके लिए बहुत ही सुंदर thalposh का डिज़ाइन लेके आई हूँ, जो बनाने में बिल्कुल आसान तरीके से बनेगा। फ्रेंड्स, इसे बनाने में कोई मुश्किल नहीं आएगी और बड़ी जल्दी बन के तैयार हो जाता है। इसको बनाने के लिए हमें जो ऊन चाहिए, आपने अगर थोड़ी मोटी ऊन में बनाना है तो तब भी बना सकते हैं, अगर थोड़ी बारीक ऊन में बनाना है तब भी बना सकते हैं। ये देखिए, मैंने ऐसी ऊन ली है। चलो इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। कैसे बनाएंगे, सबसे पहले नोट लगाएंगे, सात चेन बनाएंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात। फर्स्ट वाली चेन के साथ स्लिप स्टिच से अटैच कर लेंगे। अब क्या करेंगे, थोड़ा सा लंबा खींचेंगे। इसी होल में एक दो तीन बार निकाला, तीन बार निकाल के ऐसे करके एक पफ बना लिया, एक चेन बना ली। इसी होल में एक दो तीन, तीन बार निकाला, दूसरा पफ बना लिया, दो चेन बना ले, एक चेन बना ले, दो चेन बना ले, आपकी इच्छा है। एक दो तीन, फिर से निकाला, एक दो, दो चेन बनाए, तीन पफ बन गए। एक दो तीन, दो चेन बनाए। ये देखिए चार पफ बन गए। ऐसे हमें छः पफ बनाने हैं। एक दो तीन, दो चेन बनाए, एक दो तीन, ये देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, छः चेन बन गए, दो चेन बनाए पहले वाले के साथ। यहाँ पे स्लिप स्टिच से अटैच करना है इसको ऐसे। ये देखिए अब क्या करेंगे, एक दो, दो चेन बना लेंगे। यहाँ पे ये देखिए सेंटर में, सेंटर में हमें स्लिप स्टिच से ऐसे सेंटर में आना है। एक दो तीन, तीन चेन बनाएंगे, एक, दो, एक ये वाला बन गया, दो ये वाले, तीन बन गए, दो चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, फिर से दो चेन बनाएंगे, फिर नेक्स्ट वाले होल में, नेक्स्ट वाले होल में आएंगे, एक, दो, तीन, दो चेन, सेंटर में दो चेन रखेंगे, फिर इसी होल में तीन बार फिर से निकालेंगे, एक, दो, तीन। ये देखिए फिर से दो चेन लेंगे, फिर नेक्स्ट वाले पफ में आएंगे। ये देखिए ऐसे ही करते करते हमें छः बार हर होल में ऐसे बना के छः बार पहले इसे बना के कंप्लीट कर लेते। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे थर्ड वाली चेन के साथ इसे स्लिप स्टिच से अटैच कर देंगे। अब क्या करेंगे, यहाँ से स्लिप स्टिच से सेंटर में आएंगे, सेंटर में आगे तीन चेन बनाएंगे। तीन चेन बनाने के बाद दो बार और निकालेंगे, एक हम इसे डबल क्रोशिया मानेंगे, दो बार और निकाला, एक दो, दो चेन बनाई सेंटर में, फिर यहीं पे इसी होल में हमें तीन बार और निकालना है, तीन बार और निकाल लेंगे पहले। ये देखिए तीन बार और निकाल लिया। अब क्या करेंगे, दो चेन बनाएंगे। ये देखिए सेंटर वाला, इन तीन के बाद में जो सेंटर वाला वहाँ पे हमें एक बार डबल क्रोशिया बनाना है, दो चेन बनाने हैं फिर से, फिर यहाँ पे सेंटर वाले होल में तीन बार डबल क्रोशिया निकालना है, तीन बार निकाला, दो चेन बनाए, तीन बार फिर से इसी होल में से निकालना है आपको, दो चेन बनाए, फिर सेंटर वाले होल में यहाँ पे एक बार निकाला, दो चेन बनाए, इधर वाले होल में एक, दो, तीन, दो चेन बनाए, एक, दो, तीन, दो चेन बनाए। चेन में हमें दो दो ही बनाने हैं। ये देखिए यहाँ पे एक, तीन इधर बनाए, तीन इधर बनाए, सेंटर में दो चेन, फिर इधर दोनों के बीच में एक बनाया। ऐसे ही करते करते हमें पहले पूरा राउंड कंप्लीट करना है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमें स्लिप स्टिच से थर्ड वाली चेन में स्लिप स्टिच से अटैच करना है। ये देखिए ऐसे बन गया। अब सेंटर में आने के लिए स्लिप स्टिच से सेंटर में आएंगे, तीन चेन बनाएंगे, एक डबल क्रोशिया इसे मानेंगे, दो बार और निकालेंगे इसी होल में से, दो चेन बनाएंगे। दो चेन बनाने के बाद इसी होल में से एक, दो, तीन, तीन बार निकाला, दो चेन बनाए। पहले यहाँ पे एक था, अब एक इस साइड पे बनेगा डबल क्रोशिया, एक, एक सेंटर में बनेगा, दूसरा इस साइड पे। ये देखिए तीन बन गए, एक से तीन बन गए। दो चेन बनाएंगे, फिर इसी वाले सेंटर वाले होल में हमें तीन बार डबल क्रोशिया बनाना है, दो चेन बनाने हैं, फिर से एक, दो, तीन, दो चेन बनाएंगे। फिर इसी होल में पहले इधर वाले साइड पे बनाएंगे एक डबल क्रोशिया, फिर उसी पे, फिर इस वाले साइड पे एक पे तीन बन गए। ऐसे ही करते करते हमें पहले ये पूरा राउंड कंप्लीट करना है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने स्लिप स्टिच से अटैच कर लिया, तीन चेन बना ले, एक इसे मानेंगे, दो बार और निकालेंगे। अगर फ्रेंड्स यहाँ पे आपने दो बार डबल क्रोशिया बनाना तो दो बार भी बना सकते हैं, तीन बार का पफ नहीं बनाना, दो बार का बनाना तो दो बार का भी बना सकते हैं, वो आपकी इच्छा है। दो बार का भी बड़ा अच्छा लगता है फ्रेंड्स, दो बार का भी बना सकते हैं। तीन बार बनाया, दो चेन बनाए, पहले एक था फिर तीन बने, अब यहाँ पे पांच बनेंगे डबल क्रोशिया, दो एक एक साइड से बढ़ेगा और तीन सेंटर वाले, एक इस साइड से बढ़ेगा। ये देखिए पहले एक था, फिर तीन थे, फिर पांच बन गए। दो चेन बनाएंगे। यहाँ पे आप दो बार भी निकाल सकते हैं, दो बार वाला भी बना सकते हैं, वो भी अच्छा लगता है फ्रेंड्स। तीन बार निकाला, दो चेन बनाए, चेन आपने दो ही बनाने हैं और यहाँ पे तीन के दोनों साइड से एक एक बढ़ाएंगे तो यहाँ पे पांच बन जाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, पहले एक था, फिर तीन बने, फिर पांच बन गए। ऐसे करके पूरा राउंड कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अटैच कर दिया, दो बार डबल क्रोशिया और बनाया, दो चेन बनाए, इसी होल में तीन बार और डबल क्रोशिया निकालेंगे, दो चेन बनाएंगे। चेन आपको दो ही बनाने हैं। यहाँ पे एक था, तीन थे, पांच थे, अब सात बनेंगे। एक, दो, दो साइडों से बढ़ जाएंगे। तीन, चार, पाँच, छः, एक इस साइड से सात। दो चेन बनाएंगे। यहाँ से फिर से हमें तीन बार निकालना है। एक, दो, तीन, दो चेन बनाने हैं। फिर एक, दो, तीन, ये देखिए ऐसे यहाँ पे दोनों साइड पे बना के सेंटर में पहले पांच थे, अब सात बन जाएंगे। पूरा राउंड कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अटैच कर दिया, तीन चेन बना ली, दो डबल क्रोशिया बनाएंगे, दो चेन बनाएंगे। फिर से हमें इसी होल में तीन बार डबल क्रोशिया और बनाना है, पहले उसे बना लेते हैं। दो चेन बनाएंगे। अब ध्यान से देखना, यहाँ पे हमने सात बार बना लिया। हमने अगर छोटी-छोटी पत्तियाँ बनानी है तो अगर सात से हमने दूसरी डब्बी स्टार्ट करनी है, ये देखिए अब साइड पे यहाँ पे इस होल में ध्यान से देखिए, इस होल में हमें एक और पत्ती स्टार्ट करनी है। एक बना लिया, दो चेन बना ली। यहाँ पे हम इन फंदों को घटाएंगे, ये डबल क्रोशिया घटते जाएंगे। पहले सात थे, अब पाँच बन जाएंगे। एक इधर से घटेगा, एक इधर से घटेगा। अब हम यहाँ पे पाँच बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। अगर यहाँ पे हम घटाएंगे तो दोनों साइड पे एक एक पत्ती और बन जाएगी। दो चेन बनाएंगे, यहाँ पे एक डबल क्रोशिया बनाया, दो चेन बनाए, यहाँ पे फिर से हमें तीन बार निकालना है। अगर दो बार निकालना, आप दो बार वाला भी चला सकते हैं। यहाँ पे मैंने तीन तीन वाला चलाया तो दो बार वाला चला सकते हैं, कैसे भी आप बना सकते हैं, अच्छा लगता है। दो चेन बनाए, फिर से यहाँ पे नई पत्ती स्टार्ट करेंगे। जब यहाँ पे घटाएंगे तो जब घटाने वाली रो होगी वहीं पे दूसरी पत्ती बनेगी। जब आप इधर घटाना शुरू करेंगे तो दूसरी पत्ती स्टार्ट हो जाएगी। पहले सात थे, अब पाँच बन गए। यहाँ पे ऐसे ही घटते जाएंगे, पाँच के बाद तीन, तीन के बाद एक बन जाएगा। दो चेन बनाए, यहाँ पे एक बार डबल क्रोशिया निकाला, दो चेन बनाए। चेन आपको दो ही बनाने हैं ताकि आपको टाइट ना लगे, खींच नहीं पड़नी चाहिए। तीन बार निकालेंगे इसी होल में से, ये देखिए यहाँ पे घटते जाएंगे और साइड पे दोनों साइड पे एक एक पत्ती और स्टार्ट होगी। पहले एक थी, फिर दो बनेगी, फिर आगे तीन बनेगी, चार बनेगी। जब भी आप घटाएंगे तो तभी दूसरी पत्ती स्टार्ट कर देंगे। पूरा राउंड कंप्लीट कर लेते हैं। स्लिप स्टिच से अटैच करके दो क्रोश डबल क्रोशिया बना के दो चेन बना ले, तीन बार निकाला, दो चेन बनाएंगे। अब यहाँ पे एक था, अब तीन बन जाएंगे। एक, एक इसी पे उठाएंगे, एक साइड पे, एक से तीन बन गए, दो चेन। यहाँ पे पांच थे, पांच के अब तीन बन जाएंगे। यहाँ घटते जा रहे हैं और इधर बढ़ते जा रहे हैं। जो दूसरी पत्ती स्टार्ट किया वहाँ पे बढ़ते जाएंगे और ये वाले घटते जाएंगे। यहाँ पे तीन बन गए, दो चेन, तीन बार निकालेंगे डबल क्रोशिया, दो चेन बनाएंगे, तीन बार बनाएंगे, दो चेन बनाएंगे। यहाँ पे पहले एक था, अब तीन बन जाएंगे, दो साइडों पे बढ़ेंगे, एक उसी चेन के ऊपर बनाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे घटते जा रहे हैं, यहाँ पे बढ़ते जा रहे हैं। ऐसे ही बना के पूरा राउंड पहले कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने अटैच करके ये पफ बना लिया, दोनों साइड पे तीन तीन, सेंटर में दो चेन। अब यहाँ पे एक था, तीन बने, अब पांच बनेंगे, पांच डबल क्रोशिया बनेंगे, दो साइडों से बढ़ेंगे और तीन इन्हीं चेनों के ऊपर बनाएंगे तो पांच बन जाएंगे। पांच बन गए, दो चेन बनाए, यहाँ पे तीन का एक बन गया। एक से स्टार्ट किया था, एक से बढ़ा के हम सात बनाए थे, तो अब यहाँ पे एक बन गया और इधर वाली डब्बी स्टार्ट। ये देखिए यहाँ पे पत्ती बढ़ती जाएगी, वहाँ पे क्लोज होती जाएगी। यहाँ पे पांच बन गए, यहाँ पे फिर से दो चेन बना के तीन बार निकालेंगे, दो चेन बनाएंगे, फिर इसी होल में से तीन बार और निकालेंगे, एक दो तीन, दो चेन बनाएंगे। ये देखिए यहाँ पे एक से स्टार्ट किया था तो एक तक आ गए, ये क्लोज होगी, यहाँ पे बढ़ती जाएगी, यहाँ पे पांच बन गए। अब पहले पूरे राउंड को कंप्लीट कर। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने पफ बना लिया, अब दो चेन बना लिए, यहाँ पे पाँच के सात बनेंगे, दो साइडों से बढ़ेंगे और पांच इन्हीं चेनों पे बनेंगे। दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात इस वाली साइड से बढ़ेगा। ध्यान से देखिए, यहाँ पे हमारे पास एक आ गया है। एक आने के बाद हमें यहाँ से तीन नहीं बनाने हैं, यहाँ से तीन बना के दूसरी पत्ती स्टार्ट नहीं करनी है। यहाँ से हमें यहाँ पे सात बने हैं, यहाँ पे भी सात था, सात के बाद क्लोज किए थे हमने, घटाने शुरू किए थे। ये देख, देख लीजिए, सात के बाद पाँच, तीन, एक, यहाँ पे सात बन गए। तो हमें इस साइड पे दो चेन बना के इस साइड पे आना है। दो चेन बनाई, इस साइड पे आए, यहाँ पे हमें सात बनाए। उसके बाद यहाँ पे आगे, यहाँ पे, यहाँ पे आगे एक, तीन, पाँच, ऐसे फिर से स्टार्ट करनी है। पहले इस पूरे राउंड को कम देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे अटैच करके पफ बना लिया। अब ध्यान से देखिए, यहाँ पे हमने घटाने शुरू किए थे तो यहाँ पे दोनों साइडों पे एक एक बार एक पत्ती बनी थी, एक के बाद दो बनी थी। अब यहाँ पे हम घटाएंगे, सात फंदे बन गए हैं, यहाँ सात डबल क्रोशिए बन गए हैं। अब यहाँ से हमने घटाना है तो एक यहाँ पे, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे, तीन जगह पे हमारी एक और पत्ती स्टार्ट हो जाएगी। पहले इस होल में एक बनाएंगे, दो डबल क्रोशिया, यहाँ पे घटाएंगे, यहाँ पे घटने शुरू होंगे तो दूसरी साइड पर पत्ती बननी शुरू हो जाएगी। यहाँ पे पांच बन जाएंगे, डबल क्रोशिया पांच बन जाएंगे। पहले सात थे, अब पांच बन जाएंगे। दो चेन बनाएंगे, एक सेंटर में बनाएंगे। पहले दो पत्तियां थी, अब तीन पत्तियां बन जाएंगी। ऐसे ऐसे बढ़ती जाएंगी फ्रेंड्स। जितना बड़ा बनाना है आपने उतना बड़ा बना लेंगे, पहले उतना बड़ा बना के कंप्लीट कर लेंगे। उसके बाद आगे का प्रोसेस मैं बताऊंगी आगे क्या करना है। यहाँ पे पांच बन गए, यहाँ पे घटते जाएंगे तो साथ में दूसरी पत्ती स्टार्ट होती जाएगी। यहाँ पे एक बनाएंगे, यहाँ पे नई पत्ती स्टार्ट हो रही है तो एक बनाएंगे, दो चेन बनाएंगे, इधर फिर से वैसे ही। ये देखिए, ध्यान से देखिए फ्रेंड्स, एक था, सात के बाद पांच बने तो यहाँ पे एक बन गया। ऐसे यहाँ पे सात आए तो यहाँ पे घटाने शुरू किए तो तीन पत्तियाँ बन गई। ऐसे ही बना के आपने जितना बड़ा रुमाल बनाना है उतना बड़ा पहले बना लें, उसके बाद आगे बनाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, जितना बड़ा बनाना था उतना बड़ा बना के कंप्लीट कर लिया है। अब क्या किया, यहाँ पे हमने जहाँ पे चेन बनाए थे वहाँ पे दो डबल क्रोशिया निकाले और बाकी हर चेन में एक एक बार निकालना है। यहाँ होल था वहाँ दो बार निकाले। ये पूरी राउंड कंप्लीट करने के बाद उसके बाद एक चेन नीचे से छोड़नी है तो तीन बार डबल क्रोशिया तीन चेन में बनाने हैं, एक चेन ऊपर से बनानी है। ऐसे ही बना के पूरा राउंड कंप्लीट कर लिया। अब हम दूसरा कलर ऐड करके, अगर आपने इसी कलर में बनाना तो वो भी बना सकते हैं। अगर दूसरा कलर ऐड करना है तो यहाँ पे पहले ऐसे अटैच कर लें, इसको ऐसे फिक्स कर लें। एक, दो एक, दो, तीन, तीन डबल क्रोशिया बना के यहाँ पे हमें पांच बार निकालना है तो एक बार इसे ऐड कर लेंगे और चार बार और निकालेंगे। एक, दो, तीन, ये देखिए चार बार निकाला, एक, दो, तीन, तीन बार हमने चेन बनाई, नीचे तीन है, तीन बार चेन बनाई। तो यहाँ पे slip single crochet, single crochet से फिर तीन चेन बनाई, फिर अगले वाले होल में यहाँ पे पांच बार निकालेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, फिर से तीन चेन बनाएंगे, नेक्स्ट वाले में सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। ऐसे ही बनाते बनाते पूरा राउंड कंप्लीट कर लेते हैं। पहले देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे पूरा राउंड कर लिया, स्लिप स्टिच से अटैच कर दिया, तीन चेन बना लेंगे, एक चेन इसे ऐड करेंगे, एक डबल क्रोशिया इसको बना लेंगे, इसी होल में, इसी चेन में एक बार और निकाल लेंगे, फिर नेक्स्ट वाली चेन में दो बार निकाल लेंगे, एक, दो, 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 चार, चार बन गए। सेंटर वाली में एक बार निकालेंगे, पाँच, आगे वाली में दो बार, सात, आगे वाली में दो बार। ये देखिए नौ नौ की पत्ती ऐसे बनती जाएगी। अब यहाँ पे हमें दो चेन लेने हैं और फिर इस वाले यहाँ पे आना है, एक बार निकाला, दो बार निकाला, अगले वाली चेन में भी दो बार निकाला, अगले वाली चेन में एक बार निकाला, अगले वाली चेन में दो बार निकालेंगे। मतलब इन पांच, पांच चेन में हमें एक में एक बार निकालना है सेंटर वाले में, और साइडों वालों में दो दो बार निकालना है। ये देखिए ऐसे पूरा राउंड। यहाँ पे हमें, यहाँ पे हमें दो चेन लेने हैं, ऐसे ही बना के पूरा राउंड कंप्लीट करना है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ तक बना के कंप्लीट कर लिया। एक, दो, तीन चेन बनाएंगे, इसी होल में, इसी होल में एक बार और निकालेंगे, दो बार बन गया, बाकी सब में एक एक बार निकालेंगे। तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, यहाँ पे दो बार, लास्ट वाले में दो बार, दस, ग्यारह। ये देखिए ग्यारह ग्यारह की पत्तियाँ बनती जाएगी। यहाँ पे अब हमें चेन नहीं लेना है, बिना चेन लिए यहाँ पे फिर से हमें दो बार बनाना है। एक, दो, पहली वाली चेन में दो बार बनाना है और लास्ट वाली चेन में दो बार बनाना है, बीच वाली चेन में सब में एक एक बार बना के कंप्लीट करना है। लास्ट वाली चेन में फ्रेंड्स दो बार बनाना है, ध्यान में रखिए दोनों साइड पे, स्टार्ट वाली में और लास्ट वाली में दो दो बार बनाना है और सेंटर वाली जितनी भी हैं उनमें एक एक बार बनाना है। ये देखिए ऐसे बना के पूरे इलेवन बन जाएंगे, पूरी रो को कंप्लीट कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स पूरा राउंड कंप्लीट हो चुका है। अब क्या करेंगे, ध्यान से देखना फ्रेंड्स। अब क्या करेंगे, यहाँ से ये देखिए कैसे मैं पीछे को घुमा रही हूँ, यहाँ से पीछे को लेके जाना है, यहाँ से सिंगल क्रोशिया, एक दो, दो चेन छोड़नी है तीसरी वाली चेन में। देखिए फ्रेंड्स तीसरी वाली चेन में पांच बार निकालना हमें, एक दो तीन चार पाँच, पाँच डबल क्रोशिया निकालने के बाद एक दो, ये देखिए तीसरी वाली चेन में यहाँ पे ये देखिए स्लिप स्टिच से अटैच कर देना है। फिर से हमें दो चेन छोड़नी है, एक दो, दो चेन छोड़ने के बाद तीसरी वाली चेन में फिर से हमें वैसे ही पांच बार निकालना है, एक दो तीन चार पाँच, पाँच बार निकालने के बाद यहाँ से ये देखिए यहाँ पे हमें फिर से ये देखिए ऐसे हार्ट शेप बनता जाएगा। फिर से हमें यहीं से ये देखिए यहीं से निकाला, फिर से हमें एक दो तीसरी वाली चेन में पांच बार निकालना है, एक दो तीन चार पाँच, पाँच बार निकालने के बाद हमें कोई चेन नहीं लेनी है, एक दो, दो चेन छोड़ेंगे, तीसरी वाली चेन में हमें ये देखिए, ये देखिए स्लिप स्टिच से ये देखिए ऐसे स्लिप स्टिच से अटैच करेंगे। फिर से हमें दो चेन छोड़ने के बाद तीसरी वाली चेन में हमें यहाँ से फिर से वैसे ही एक दो, तीन, चार, पाँच, पाँच बार, ये देखिए पाँच बार निकालना है और फिर से हमें इसी होल में स्लिप स्टिच से अटैच कर देना है इसके साथ। ये देखिए, देखिए फ्रेंड्स ध्यान से, ये ऐसे हार्ट शेप बनते जाएंगे। ऐसे ही बना के पूरा राउंड पहले कंप्लीट कर लेते हैं, फिर आगे बताती हूँ। देखिए फ्रेंड्स पूरा कंप्लीट कर लिया। लास्ट में आगे हम यहाँ पे, ये देखिए यहाँ पे इसे सिंगल स्टिच से यहाँ पे स्लिप स्टिच से अटैच कर देंगे। ये देखिए यहाँ पे ऊन काट देंगे। ये देखिए ऐसे हार्ट हार्ट बन के तैयार हो गए। इसको हम पीछे से यहाँ पे अटैच कर देंगे। इसको अच्छी तरह से इसे पक्का कर दें, सामने नज़र नहीं आना चाहिए फ्रेंड्स। ये देखिए ये पूरा ऐसे रुमाल बन के तैयार हो गया। देखिए कितना सुंदर लग रहा है, इस पे हार्ट हार्ट बने कितने सुंदर लग रहे हैं। फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को subscribe करें, लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स में शेयर करें, bell icon ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी जो भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। Thank you for your time. आगे मिलेंगे नई वीडियो के साथ।